फ्यूचर में हमारा सबसे बड़ा रोल Technology और कॉमर्शियल डेवलपमेंट को एनालाइज करना है। आजकल चाहे कोई भी बिजनेस हो, बिना Technology के तो पॉसिबल ही नहीं है। Technology आज इतनी आगे बढ़ चुकी है कि वह पलक झपकते ही हमारे काम को पूरा कर देती है। आज के समय में Technology दुनिया पर राज कर रही है। इसने लाखों कंपनियों को डेवलप किया है। प्रतिदिन नई Technology के उपयोग ने प्रत्येक बिजनेस के काम करने के तरीके को बढ़ा दिया है और लोगों को ऐसी चीज चुनने के लिए प्रेरित किया है जो Technology के आधार पर समय पर डेवलपमेंट प्रदान करती है नए नए तरीकों के साथ। प्रतिदिन उभर रहे कई नए टेक्नोलॉजिकल ट्रेंड्स के साथ कंपनियों को ग्राहकों की डिमांड्स को प्रभावी ढंग से पूरा करने के लिए अपनी टेक्नोलॉजिकल नीड्स के साथ अपडेट रहने की आवश्यकता है। Technology ने भी भविष्य में अपना रास्ता बना लिया है, जहां पर लोगों ने अवतारों का यूज करके रहना शुरू कर दिया है। यहां तक कि डिसेंट्रलाइज इंटरनेट प्रणाली भी इनोवेशन पर आधारित है। Technology is best क्योंकि यह लोगों को आपस में जोड़ती है। तो फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियो आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आज हम यहाँ पर साल 2023 की टॉप सेवन Technology जो ट्रेंड में है उनके बारे में चर्चा करेंगे। तो हम सबसे पहले बात करेंगे एआई। एआई क्या है? एआई का पूरा नाम है artificialintelligence. एआई पिछले 10 सालों से काफी चर्चा में है और यह अभी भी नवीनतम या न्यूएस्ट Technology में से एक है, क्योंकि इसका प्रभाव हमारे रहने, काम करने और खेलने के तरीकों पर पड़ता है। आजकल महसूस किया जाने लगा है कि एडेप्टिव एआई सिस्टम का लक्ष्य मॉडल्स को प्रशिक्षित करना और एनवायरनमेंट डेवलपमेंट को सीखना है। बड़ी-बड़ी कंपनियां आज भी अपने कामों को पूरा करने में एआई का ही सहारा लेती हैं ताकि लोगों की डिमांड्स को समय रहते और आसानी से पूरा कर सकें। एआई का विकास लगभग एक दशक पहले शुरू हुआ था। अब सवाल यह उठता है, क्या एआई आने वाले समय में इंसानों की जगह ले सकता है? जी हाँ, आज के समय में आप एआई के द्वारा कुछ भी कर सकते हो। जैसे अगर आपको कार वॉश नहीं करनी आती है तो आप एआई से पूछ सकते हो, वह आपको पूरा स्टेप बाय स्टेप बताएगा। और अगर आप सॉफ्टवेयर बनाने के लिए कोडिंग लिखना चाहते हो तो वह भी एआई आपको लिख कर देगा। तो इसके साथ साथ आपको भी प्रोग्रामिंग का नॉलेज होना चाहिए ताकि उस प्रोग्रामिंग में कुछ जगह नाम और कुछ स्टेप्स आपको अपने अकॉर्डिंग चेंज करने होते हैं, वो आप कर पाओ। अगर आप कंप्यूटर में एक्सेल में काम कर रहे हो और वहां पर आपको कोई फॉर्मूला नहीं आता है तो आप एआई का एक बड़ा प्लेटफॉर्म है जिसका नाम है चैट जीपीटी, उससे पूछ सकते हो। चैट जीपीटी केवल चैट के द्वारा ही आपके सवालों का जवाब दे सकता है, वह ऑडियो और वीडियो सपोर्ट नहीं करता है। अब आपके दिमाग में एक सवाल उठ रहा होगा कि चैट जीपीटी को बनाने वाली कंपनी कौन सी है, तो वह है ओपन एआई, जिसके अंदर आज इलोन मस्क की सबसे बड़ी भागीदारी है। और इसको देखते हुए इलोन मस्क ने कहा कि एआई आने वाले समय में दुनिया के लिए एक बड़ा खतरा बन सकती है।
मस्क ने कहा कि मुझे डर लगता है कि एआई इंसानों को मात दे सकती है और यह हमें खतरे में डाल सकती है। अनुमान लगाया जा रहा है कि अगर इसी तरह से चलता रहा तो एआई का मार्केट साल 2025 तक 190 बिलियन डॉलर तक पहुंच सकता है। अब आगे बढ़ते हैं और नंबर दो पे आता है हमारे पास robotic process. Robotic process automation यानी कि आरपीए एक ऐसी Technology है जो एआई और मशीन लर्निंग के कार्यों को ऑटोमेटिक करती है। machinelearning की तरह ही रोबोटिक प्रोसेस ऑटोमेशन तेजी से इंप्रूव होने वाली Technology है जो विभिन्न क्षेत्रों में कई नए कार्यों को ऑटोमेटिक करती है। रोबोटिक प्रोसेस ऑटोमेशन कॉर्पोरेट क्षेत्र जैसे data collecting and analysis, customer support और कई ऑटोमेटिक कार्य यह विभिन्न प्रकार के सॉफ्टवेयर और एप्लीकेशंस का उपयोग करके कर सकती है। रोबोटिक प्रोसेस प्रोग्रामर्स के लिए एक नई अपॉर्चुनिटी पैदा करती है। रोबोटिक प्रोसेस की लोकप्रियता बढ़ती जा रही है क्योंकि यह लागत को कम करता जा रहा है। अब आगे बढ़ते हैं और हमारे पास नंबर तीन पे आता है three D printing. Three D printing का उपयोग सबसे ज्यादा इनोवेशन और Technology के क्षेत्र में किया जाता है। थ्री डी प्रिंटिंग एक ऐसी इंडस्ट्री है जो सस्ते मकान निर्माण से लेकर के किफायती तक हर उस चीज का वादा करता है, लेकिन Technology के सबसे दिलचस्प उपयोगों में से एक है थ्री डी प्रिंटेड बोन्स यानी कि थ्री डी हड्डियों का निर्माण करना। ओसीफॉर्म मेडिकल थ्री डी प्रिंटिंग में माहिर है जो ट्राई कैल्शियम फॉस्फेट से विभिन्न हड्डियों के रोगी विशिष्ट प्रतिस्थापन का निर्माण करता है, यानी कि एक ऐसी सामग्री जिसमें मानव हड्डियों के समान गुण होते हैं। एक अस्पताल एमआरआई कर सकता है जिसमें रोगी के लिए आवश्यक प्रत्यारोपण का थ्री डी मॉडल बनाने के लिए ओसीफॉर्म में भेजा जाता है। यहाँ सर्जन इस डिजाइन को एक्सेप्ट करता है और फिर एक बार यह प्रिंटेड होने पर इसका निर्माण सर्जरी में किया जा सकता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और नंबर चार पे आता है हमारे पास blockchain. Blockchain एक सुरक्षित जगह है जहां पर आप किसी भी रूप में डाटा को सेव या सुरक्षित करके रख सकते हो। डाटा को स्टोर करने और प्रमाणित करने की यह सुपर सिक्योर विधि बिजनेस के कई पहलुओं में क्रांति ला सकती है, खासकर जब विश्वसनीय लेन देन की बात आती है। यह टेक्निक बैंक खाते में जमा पैसों के समान है जिसमें रखे जाने के बाद पैसे कभी खोते या चोरी नहीं होते हैं। ऐसी चैन या श्रृंखला में स्टोर्ड इंफॉर्मेशन को चेंज करना या डिलीट करना पॉसिबल ही नहीं है। एक blockchain का दावा है कि इसमें कई प्रतिक्रियाओं की सुरक्षा और पारदर्शिता में सुधार के लिए हेल्प मिलती रहेगी। blockchain में इंफॉर्मेशन को एक साथ ग्रुप में रखा जाता है जिन्हें ब्लॉक्स कहते हैं, और ब्लॉक्स में इंफॉर्मेशन के ग्रुप्स होते हैं और इन ब्लॉक्स की स्टोर्ड कैपेसिटी भी होती है। जब ये ब्लॉक्स भर जाते हैं तब ऑटोमेटिक बंद हो जाते हैं और डाटा की एक चेन बनती है जिसे blockchain कहा जाता है। अब आगे बढ़ते हैं और हमारे पास नंबर पांच पे आता है internetofthings यानी कि आईओटी। स्मार्ट डिवाइस नेटवर्क पर पहली बार उन्नीस सौ बयासी में चर्चा की गई थी। कार्नेगी मेलोन यूनिवर्सिटी में एक मॉडिफाइड कोका कोला पहली इंटरनेट से जुड़ी मशीन बनाई गई थी, जिससे बड़ी संख्या में डिवाइस इंटरनेट से जुड़ सकते हैं और हम इसे internetofthings यानी कि आईओटी भी कहते हैं। सस्ते computer chips, high bandwidth telecommunication के आने के बाद अब हमारे पास अरबों डिवाइस इंटरनेट से जुड़े हैं। internetofthings विनिर्माण से लेकर हेल्थ केयर तक कई फील्ड को प्रभावित करता है। नब्बे के दशक से कंप्यूटर इंजीनियरों ने डेली यूज होने वाली चीजों में सेंसर और प्रोसेसर जोड़े। हालांकि स्टार्टिंग में इनकी स्पीड काफी कम थी क्योंकि चिप्स बड़े और भारी थे। आरएफआईडी टैग नामक कम पावर वाले कंप्यूटर चिप्स का उपयोग सबसे पहले महंगे उपकरणों को ट्रैक करने में किया गया था। जैसे जैसे कंप्यूटिंग उपकरण सिकुड़ते गए, ये चिप्स भी समय के साथ साथ छोटे, तेज और स्मार्ट होते गए। internetofthings यानी कि आईओटी आपस में जुड़े कंप्यूटिंग डिवाइस को ग्लोबल रूप से डिस्क्राइब करता है। यह किसी ह्यूमन इंटरफेयर के बिना डिवाइसेज के मध्य इंफॉर्मेशन को शेयर कर सकता है, डाटा को कलेक्ट कर सकता है और उसे दूसरे स्थान पर भेज सकता है। 2030 तक 50 अरब से अधिक डिवाइस internetofthings से जुड़े होंगे। दुनिया भर में इस Technology पर 1.1 ट्रिलियन डॉलर से अधिक खर्च किए जाएंगे। हालांकि internetofthings अभी भी स्टार्टिंग स्टेज में ही है, लेकिन आने वाले वर्षों में यह तेजी से बढ़ने वाला है। अब आगे बढ़ते हैं और नंबर 6 पे आता है हमारे पास rise of super apps. Super app एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो इकोसिस्टम के फीचर्स को एक एप्लीकेशन में जोड़ता है। इसमें न केवल फंक्शनलिटीज का अपना एक सेट होता है, बल्कि यह थर्ड पार्टी को अपने खुद के मिनी ऐप डेवलप करने और पब्लिश करने के लिए एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करता है। अगर आप यह कहें कि सुपर ऐप का यूज सबसे ज्यादा चीन में होता है तो यह गलत नहीं होगा। टेंसेंट ने अपना वीचैट ऐप स्टार्ट किया, जो स्टार्टिंग में एक मैसेजिंग ऐप ही था और अब धीरे-धीरे अरबों की संख्या में अपने यूजर बना लिए हैं, जिसमें टैक्सी की सवारी, payment, virtual wallet, hotel reservation शामिल हैं। हालांकि सुपर ऐप के अधिकांश उदाहरण मोबाइल एप्लीकेशन ही हैं। अब आगे बढ़ते हैं और नंबर 7 पे आता है हमारे पास 5G Technology. जी हाँ साथियों, 5G Technology के बारे में तो आप सभी जानते ही होंगे। आज हम बात करने वाले हैं कि 5G Technology क्या है और यह कैसे यूज होती है। यह 5G Technology आपके स्मार्टफोन को फास्ट, स्ट्रॉन्ग सिग्नल्स और पहले से कम लेटेंसी प्रोवाइड करने में सक्षम बनाएगी। 5G Technology पहले से ही दुनिया भर के कई देशों में यूज होने लगी है, जहां पर मोबाइल नेटवर्क 4G Technology की तुलना में बहुत तेज है, जहां नेटवर्क स्पीड विलंबता और लागत के बीच में सही तालमेल के साथ अरबों कनेक्टेड डिवाइस के लिए कम्युनिकेशन आवश्यकताओं को पूरा कर सकते हैं। अब आप कल्पना कीजिए कि आपकी कार आपसे 250 गुना अधिक तेजी से रिएक्ट कर सकती है। यह अनुमान लगाया गया है कि साल 2025 के अंत तक 60% एंटरप्राइजेज एक साथ 5 या अधिक वायरलेस टेक्नोलॉजीज का यूज करेंगे, क्योंकि यह मोबाइल स्पेक्ट्रम को कम और उच्च आवृत्तियों के लिए विस्तारित करता है। 5G नेटवर्क हाई बैंडविड्थ को कैरी कर सकता है। 5G Technology से संचालित गाड़ियां सड़क सुरक्षा को बढ़ावा देंगी। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। एक बार फिर मिलेंगे ऐसे ही टेक्नोलॉजिकल वीडियो के साथ। तब तक के लिए दीजिए हमें इजाजत। जय हिंद, वंदे मातरम।